हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel MK sir inspiration के एक और बेहतर वीडियो में। दोस्तों, आवाज़ में भी कुछ चेंजिंग होगी और चेहरे का एक्सप्रेशन भी कुछ अलग दिख रहा होगा, क्योंकि आज तबीयत कुछ ठीक नहीं है, सर्दी जुकाम है, सर दर्द हो रहा है। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना कि आराम हराम है, वो भी ऐसे समय में जब आपका बोर्ड एग्ज़ाम लगा है, तो ऐसे समय में हम भला आराम कैसे कर सकते हैं। आप सभी का इतना लगाव है तो हमें भी आपसे लगाव है, इसलिए छुट्टी तो बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 12th physics का जो बाकी का भी तीन इंपॉर्टेंट चैप्टर बचा है, क्योंकि दोस्तों इसके पहले जो चुंबकीय पदार्थ वाला चैप्टर है और एक विद्युत चुंबकीय तरंग, उनमें से न्यूमेरिकल नहीं आता है। अब सेकंड पार्ट में जो पहला चैप्टर है, पहला चैप्टर है दोस्तों वो किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिक यंत्र, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और लेंदी चैप्टर है, ठीक है ना। इसमें से ज़्यादा डेरिवेशन आते हैं, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल बनते हैं जो आपके एग्जाम में दो से तीन नंबर में पूछे जाएंगे, उनको आज हम देख लेते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ठीक है ना। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, कह रहा है कि रूट थ्री अपवर्तनांक वाले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण अपवर्तक कोण के बराबर है। तो कह रहा है कि प्रिज्म कोण ज्ञात कीजिए। चलिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, पहला ही क्वेश्चन है, कह रहा है कि रूट थ्री अपवर्तनांक यानी किसका मान है, एन का मान है, एन अपवर्तनांक होता है दोस्तों रूट थ्री। फिर आगे कह रहा है कि प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण यानी कितना है, जो दिया है दोस्तों डेल्टा एम, न्यूनतम विचलन कोण अपवर्तक कोण के बराबर है यानी ए के बराबर है। तो प्रिज्म कोण का मान निकालना है, आपको निकालना क्या है, ए ही निकालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, आपको फार्मूला पता होना चाहिए। फार्मूला जो लगेगा दोस्तों, एन बराबर एन बराबर sine A plus delta M by two और अपान साइन ए बाई टू। इस फार्मूले की मदद से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। इस फार्मूले की मदद से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ से जो n का मान दिया है वो दिया है दोस्तों रूट थ्री बराबर साइन, अब देखिए यहाँ पर हमने बताया डेल्टा m का मान भी a है, तो a तो अपने स्थान पे है, तो a plus ए हो जाएगा बाई टू हो जाएगा अपान साइन ए बाई टू हो जाएगा, ठीक है ना। इतना क्लियर हो गया। चलिए अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको थोड़ा और सॉल्व करते हैं। रूट थ्री बराबर हम लिख सकते हैं sine two A upon two, और यहाँ से हो गया साइन ए बाई टू, ठीक है ना। तो एक यहाँ से ये तो कट गया दोस्तों, ठीक है ना, ये तो कट गया, sine two A upon two है, तो ऊपर कितना बचा, तो यहाँ से बच गया दोस्तों रूट थ्री बराबर कितना बच गया sine A, sine A upon sine A by two, sine A upon sine A by two, ये इतना हो गया, ठीक है ना। अब इसको क्या करेंगे दोस्तों, इधर देख लेते हैं, रूट थ्री अपने स्थान पे रख देते हैं और sine A, sine two A का सूत्र होता है two sine A into cos A, लेकिन साइन ए रहेगा तो वही क्या हो जाएगा आधा, यानी two sine A by two into cos A by two by कितना हो जाएगा sine A by two, sine A by two. यहाँ से ये दोस्तों कट जाएगा, ठीक है ना। अब ये जो दो है दोस्तों ये इधर चला आएगा, यानी कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू बराबर कॉस ए बाई टू। अब ये कितने अंश का मान है, तो दोस्तों ये है कॉस तीस अंश का वैल्यू, कॉस तीस अंश बराबर कॉस ए बाई टू, ये से ये कट गया, यानी ए का जो वैल्यू निकल कर आया कितना, साठ अंश आ गया, ठीक है ना। कितना गुणा कर देंगे तो साठ अंश। तो दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, एक उत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्याएं क्रमशः बीस सेमी तथा तीस सेमी है, यानी अगर माध्यम अलग अलग हैं तो इनके जो वैल्यू हैं यहाँ से देख लेते हैं, ठीक है ना, आधा इधर सॉल्व कर देंगे। तो दोस्तों क्या कह रहा है कि वक्रता त्रिज्या यानी आर वन का जो वैल्यू है वो है बीस सेमी और are to का जो वैल्यू है दोस्तों वो माइनस का बीस सेमी, यानी एक क्या है, एक धनात्मक में है और एक ऋणात्मक में, ये आपको ध्यान देना है, ठीक। फिर आगे कह रहा है कि लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक, लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच यानी एन का मान दिया है एक दशमलव पाँच। और दूसरा कह रहा है यदि लेंस जल में रखा हो और उसका अपवर्तनांक दिया है, यानी दो अपवर्तनांक दिया है, तो यदि लेंस का, तो क्या करेंगे दोस्तों, इसमें करेंगे एक को यहाँ से एन टू मान लेंगे और दूसरा एन वन मान लेंगे, ठीक है ना, एन टू और एन वन मान लेंगे, क्योंकि क्या है पदार्थ के सापेक्ष, पदार्थ के सापेक्ष यहाँ से जल का, तो एन, एन टू जब हमने फार्मूला बताया था तो आपको पता होगा N two upon N one बराबर एन के रखते हैं, तो यहाँ से इसलिए ये एन टू हो जाएगा, ये एन वन हो जाएगा एक दशमलव तीन तीन। फिर आगे कह रहा है इसकी फोकस दूरी निकालना है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, फोकस दूरी निकालना है। तो इसे आप किस फार्मूले पर रखेंगे तो आपको पता होना चाहिए। एक फार्मूला हमने बताया था, एक फार्मूला बताया था दोस्तों वन अपान एफ बराबर यहाँ से एन माइनस वन बताया था, लेकिन दोस्तों अब कोष्टक में हमने लिखा भी था कि N two upon N one, जब दोनों का माध्यम दिया हो, दो माध्यम दिया हो, तब ये फार्मूला इस तरह से रखते हैं, ठीक ना। इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे रखेंगे one upon R one minus का वन अपान are to, ये हो जाएगा। तो इस, इस सूत्र पर रख करके हम इसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए इधर देख लेते हैं क्या करेंगे दोस्तों। वन अपान एफ बराबर ये मान रख देंगे एक दशमलव पाँच और पान कितना हो जाएगा एक दशमलव तीन तीन, ठीक है ना, माइनस का ये एक हो जाएगा। और ये जो मान दिए हैं दोस्तों one upon R one, R one का मान कितना दिया है, आर वन का मान दिया है बीस और minus one upon R two का मान माइनस तीस, तो ये माइनस हो जाएगा प्लस, तो यहाँ से तीस हो जाएगा, ठीक ना। ये माइनस तीस है तो यहाँ से ये सूत्र में माइनस होता है, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो one upon F equal to कितना हो जाएगा, इसको दोस्तों सौ का गुना ऊपर नीचे करके भगा देते हैं तो डेढ़ सौ अपान ये कितना हो जाएगा, डायरेक्टली कर देते हैं, लंबा करने से कोई मतलब नहीं है। अगर ऊपर देखें, यहाँ से ध्यान से देखना, सौ का गुणा करेंगे तो ये एक सौ तैंतीस हो जाएगा, ये डेढ़ सौ हो जाएगा। जब इसमें हम तिर्यक गुणा करेंगे तो डेढ़ सौ माइनस एक सौ तैंतीस अपान एक सौ तैंतीस हो जाएगा, ठीक ना। और ये हो जाएगा दोस्तों, इसमें क्या हो जाएगा, ये एकदम सिंपल शब्दों में करेंगे, आपको एलसीएम नहीं भी लेना आता है, कुछ नहीं, ये तीस हो गया, ठीक ना, और प्लस ये कितना हो गया बीस हो गया, और ये छः सौ हो गया, ठीक। यहाँ से अब वन अपान एफ बराबर ये हो जाएगा, घटाएंगे कितना, डेढ़ सौ में एक सौ तैंतीस गए तो सत्रह हो जाएगा, सत्रह अपान एक सौ तैंतीस हो गया। और यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, ये पचास बटे कितना छः सौ, ठीक। ये इसको पाँच बरह में साठ यानी बारह हो गया, और इसको काटेंगे सत्रह चौके अड़सठ,
भैया मशीनिया चलाएगा।
तो यहाँ से इसको करेंगे तो ये लगभग नौ बार में पूरा नहीं जाएगा, सॉरी आठ बार में भी नहीं जाएगा, सात, ये सात दशमलव आठ के करीब में जाएगा, ठीक ना। तो वन अपान एफ बराबर हो जाएगा ये एक बटे सात दशमलव आठ गुणे एक बटे ये बारह। तो इसका जब एफ बराबर करेंगे दोस्तों तो ये सब ऊपर चला जाएगा, यानी बारह गुणे सात दशमलव आठ, ठीक। तो एफ बराबर गुणा करेंगे बारह छियानवे, इसके बाद बारह सत्ते चौरासी, तो ये तिरानवे, तिरानवे पॉइंट सिक्स इसे के करीब में ये क्या हो जाएगा आपका, इतना सेंटीमीटर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना था, ठीक है ना, क्योंकि आपको अगर फार्मूला ही नहीं पता होगा दोस्तों तो आप कैसे सॉल्व करोगे, इसलिए आपको फार्मूला अच्छे से समझना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर जी कैसे पता करें कि फार्मूला कौन सा लगाएं, तो मेरे प्यारे मित्रों हमने पहले ही इस पर वीडियो बनाया है, हमने पार्ट वन पार्ट टू करके फर्स्ट फिजिक्स के और सेकंड फिजिक्स के दोनों के फार्मूले को बहुत ही अच्छे से आपको समझाया है, इसलिए आप उस वीडियो को देख लीजिए, पहले डिस्क्रिप्शन में वीडियो है, समझ जाइएगा, वहाँ से आप देख लेंगे तो आपको समस्या ही नहीं होगी कि कहाँ कौन सा फार्मूला अप्लाई करना है, ठीक है ना। चलिए अब क्या करते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। तो चलिए पहले इसको आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए क्योंकि इधर जगह है नहीं, नहीं हाँ पहले स्क्रीनशॉट कर लीजिए, उसके बाद हम आगे देखते हैं। चलिए अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर तीन को। क्वेश्चन नंबर तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको इस पे स्टार बनाकर रख लीजिए, ताला लगा लीजिए क्वेश्चन पर, क्योंकि ये क्वेश्चन हर साल किसी ना किसी सेट में आपको जरूर दिखाई पड़ेगा, ठीक है ना। तो तीसरा क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, काफ़ी मज़ेदार है, फिर से आपको बता देते हैं कि एक दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता नौ है और इसे संयोजित करने पर नेत्रिका व अभिदृश्यक के बीच की जो दूरी होती है दोस्तों वो होती है बीस सेंटीमीटर, ठीक ना। फिर कह रहा है कि दोनों लेंस की फोकस दूरियां ज्ञात करना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता और दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता यानी एम का मान माइनस का नौ है, क्योंकि अंतिम प्रतिबिंब उल्टा बनता है इसलिए क्या होता है इसमें माइनस में रखेंगे, माइनस नौ है और इसे संयोजित करने पर अभिदृश्यक व अभि, अभि हाँ नेत्रिका व अभिदृश्यक के बीच की जो दूरी होती है बीस सेंटीमीटर होती है, यानी जो लंबाई है दोस्तों वो दिया है बीस सेंटीमीटर। तो कह रहा है दोनों लेंस की फोकस दूरियां ज्ञात करना है, यानी आपको क्या निकालना है, एफ ओ का भी मान निकालना है और एफ ई का भी मान निकालना है। एक क्या है अभिदृश्यक है और एक क्या है नेत्रिका है। तो सबसे पहले हमें पता है दोस्तों अभिदृश्यक व अभिनेत्र, ठीक ना, अभिदृश्यक व नेत्रिका के बीच की जो फोकस दूरी के लिए सूत्र होता है तो होता है F O plus F E बराबर एल होता है ये, ठीक। और इसमें दिया है, ये तो दिया है, इसलिए क्या करेंगे F O plus F E बराबर दिया है दोस्तों कितना, बीस सेंटीमीटर दिया है, तो इक्वेशन नंबर वन हो जाएगा। अब क्या करेंगे, हमें इसमें से किसी एक का तो वैल्यू पता होना चाहिए, तभी तो हम क्या करेंगे अलग-अलग फोकस दूरी निकाल सकते हैं। इसलिए हमें पता है जब अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनता है तो फार्मूला हो जाता है दोस्तों M बराबर minus F O upon F E. ध्यानपूर्वक समझना, एक एक चीज क्लियर कर लेना मेरे भाई, इससे पूरा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में घुस जाएगा। ठीक, तो यहाँ से होता है m बराबर minus F O upon F E, तो m का वैल्यू दे रखा है माइनस का नौ बराबर minus F O upon F E, तो ये माइनस से माइनस कट गया, तो यहाँ से निकल कर आया कितना दोस्तों, एफ ओ बराबर हमें निकल कर आ गया नाइन एफ ई। यानी अब क्या करेंगे, एफ ओ का मान समीकरण एक में रख देंगे, तो यहाँ से लिख दीजिएगा एफ ओ का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, जब आप एक में रख देंगे इसका मान यहाँ से रखेंगे तो एक का मान निकल आएगा। इधर लिख लेते हैं, हमें एफ ई निकालना है दोनों, तो यहाँ से क्या करेंगे, इसमें रखेंगे, एफ ओ के स्थान पे हो जाएगा दोस्तों नाइन एफ ई और प्लस का एफ ई तो अपने स्थान पर ही रहेगा, और बराबर का ये जो बीस दिया है इसको यहाँ पर पुट कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, दस एफ ई बराबर बीस हो गया। ठीक है ना, ये नेत्रिका की फोकस दूरी है, एफ ओ क्या है, अभिदृश्यक की है, तो यहाँ से कट कर कितना ये दो आ गया, यानी एफ ई बराबर आ गया दो। ठीक है ना, यानी दो सेंटीमीटर नेत्रिका की फोकस दूरी निकल आई एक की। हमें अब चाहिए एफ ओ, अब एफ ओ बराबर इसी पर हम निकाल देंगे, यानी एफ ओ चाहे इस पे समीकरण पर रख दीजिए, चाहे यहाँ पर एफ ओ बराबर कितना आया है, नाइन एफ ई आया है, इसलिए एफ ओ बराबर कितना, नाइन गुणे एफ ई का मान दो। तो यानी दोस्तों ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अठारह सेंटीमीटर। तो यही हमारा राइट आंसर, एक ये आंसर हो जाएगा, एक ये, क्योंकि कह रहा है कि अभिदृश्यक व नेत्रिका की अलग अलग फोकस दूरी, यानी दोनों लेंस की अलग अलग फोकस दूरियां आपको निकालना है। ठीक है ना, तो क्लियर हो गया। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार स्क्रीन पर देख रहे होंगे, कह रहा है कि तीस सेमी फोकस दूरी वाले एक उत्तल लेंस को बीस सेमी फोकस दूरी वाले अवतल लेंस के संपर्क में रखा गया है, तो यह किस लेंस की भांति कार्य करेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि दो फोकस दूरियां दी हैं, एक तीस सेमी फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस, तो क्या करेंगे दोस्तों, इसमें हम करेंगे कि तीस सेमी फोकस दूरी वाले, तो एक यहाँ से दिया है तीस सेंटीमीटर, यानी एफ वन का मान दिया है कितना, तीस सेंटीमीटर, और धनात्मक होगा क्योंकि उत्तल लेंस है, और इसे कह रहा है कि इसे बीस सेमी फोकस दूरी वाले अवतल लेंस के संपर्क में रखा गया है दोस्तों, यानी यहाँ ये एफ टू का मान दे रखा है माइनस का बीस, माइनस का बीस सेंटीमीटर दे रखा है। तो अब हमें क्या निकालना है, तो सूत्र होता है वन अपान एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. यहाँ से हम फोकस दूरी, संयुक्त लेंस की फोकस दूरी निकालेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि लेंस किस, मतलब अर्थात ये जो लेंस होगा, ठीक है ना, वो किस भांति कार्य करेगा, यानी यह लेंस, यह किस लेंस की भांति कार्य करेगा, ये आपको निकालना है। तो संयुक्त पहले फोकस दूरी निकाल लेते हैं, ठीक है ना। संयुक्त फोकस दूरी निकालेंगे तो वन अपान एफ बराबर, तो वन अपान एफ वन का मान कितना है, तीस है, plus one upon F two का मान कितना है, माइनस का बीस है, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा, वन अपान एफ बराबर वन अपान तीस, ये माइनस का वन अपान कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक। तो एफ बराबर, सॉरी, वन अपान एफ बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, अगर एलसीएम आपको नहीं पता है तो हमने कहा ना तिर्यक गुणा करिए, बीस माइनस तीस अपान कितना हो जाएगा, छः सौ, नीचे नीचे का गुणा होगा, ठीक। तो यहाँ से क्या आएगा, वन अपान एफ बराबर, वन अपान एफ बराबर माइनस दस बटे कितना, छः सौ, ठीक ना, ये कट जाएगा। तो इसका जब उल्टा करेंगे एफ बराबर माइनस का हो जाएगा माइनस का साठ सेंटीमीटर। अब ध्यान देना दोस्तों, फोकस दूरी क्या आई है, फोकस दूरी ऋणात्मक आई है, ठीक है ना। यानी जो इसकी फोकस दूरी निकल कर आई है, फोकस दूरी है वो क्या है दोस्तों, ऋणात्मक है, ठीक। फोकस दूरी ऋणात्मक है। अगर फोकस दूरी क्या है, ऋणात्मक है, तो यानी ये लेंस किस, यानी यह किस लेंस की भांति कार्य करेगा, तो अवतल लेंस की भांति कार्य करेगा, ठीक है ना। ये आता है इसका प्रकृति, ठीक है ना। प्रकृति के मतलब यहां से क्या है, ऋणात्मक है, यानी वास्तविक प्रतिबिंब। और उसके बाद किस लेंस की भांति करे, कार्य करेगा, तो यहां से अवतल लेंस की भांति कार्य करेगा। चलिए अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर पाँच को। क्वेश्चन नंबर पाँच ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा लंबा प्रश्न है, लेकिन बहुत ही सरल तरीके से आपको हम समझाने का प्रयास करेंगे। चलिए इसमें कह रहा है दोस्तों, स्क्रीन पर देख रहे होंगे, कह रहा है कि एक लेंस को पच्चीस सेमी फोकस दूरी वाले अवतल लेंस के संपर्क में रखा गया है। ध्यानपूर्वक समझिएगा, अगर आपने यहाँ पे सारे वैल्यू को समझ लिया तो आप इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है दोस्तों, इसमें कह रहा है कि एक लेंस को पच्चीस सेमी फोकस दूरी वाले अवतल लेंस के संपर्क में रखा गया है, यानी एक लेंस रखा गया है और उसकी फोकस दूरी हमें नहीं पता, एफ वन का मान हमें नहीं पता, और दूसरा क्या कह रहा है कि इसे किसके संपर्क में रखा गया है, 25 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस, यानी माइनस लगा दीजिए, ठीक है ना। इतना क्लियर हुआ। फिर से देख लीजिए, कह रहा है कि एक लेंस को 25 सेमी फोकस दूरी वाले अवतल लेंस से, ये अवतल लेंस है इसलिए माइनस, और इसके संपर्क में उस लेंस को रखा है तो हमें नहीं पता कि उस लेंस की फोकस दूरी क्या होगी, हमें नहीं पता। आगे कह रहा है दोस्तों कि इस संयोजन से 20 सेमी की दूरी पर रखी वस्तु, यानी जो u का मान है माइनस का 20 सेंटीमीटर है, और इससे कह रहा है कि रखी वस्तु का 5 गुना बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, तो m का मान कितना है, माइनस का 5। तो कह रहा है कि लेंस की फोकस दूरी एवं प्रकृति ज्ञात कीजिए। फोकस दूरी एवं प्रकृति निकालना है तो सबसे पहले देखिए हमें तो निकालना पड़ेगा फार्मूला कौन सा, वन अपान एफ बराबर कौन सा सूत्र लगेगा, one upon F, sorry F बराबर one upon F one plus one upon F two. यहाँ से निकालेंगे फोकस दूरी, तभी तो पता चला चलेगा प्रकृति। लेकिन हमें दोस्तों एफ वन का मान नहीं पता है, ठीक है ना, और एफ का भी मान नहीं पता है, तो सबसे पहले हम एफ निकालेंगे। और एफ बराबर, ध्यान देना, जब आवर्धन दिया है दोस्तों तो फार्मूला इसमें लगेगा एम बराबर माइनस we upon you, ठीक है ना, सॉरी यहाँ पे प्लस ही रखेंगे, लेंस है, दर्पण में माइनस होता है। तो यहाँ से क्या कह रहा है कि ये दिया है दोस्तों माइनस पाँच बराबर यहाँ से v अपान you का मान माइनस का बीस, तो v बराबर कितना निकल कर आया, बीस पंजे सौ, यानी सौ सेंटीमीटर निकल कर आ गया, ठीक है ना। V का मान 100 सेंटीमीटर, u का मान दिया है, तो f का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, वन अपान एफ बराबर one upon v minus one upon u. यहाँ से हम f का मान निकाल लेंगे, ठीक है ना। यहाँ से दोस्तों f का मान निकालेंगे, चलिए देखते हैं। वन अपान एफ बराबर वन अपान we, we का मान कितना सौ है, ठीक, माइनस वन अपान you का मान कितना है, माइनस का बीस, तो वन अपान एफ बराबर, तो ये हो जाएगा वन अपान सौ, और ये माइनस माइनस प्लस, ये कितना हो जाएगा बीस, ठीक है ना। वन अपान एफ बराबर, इसमें क्या करते हैं एलसीएम, एलसीएम कितना हो जाएगा, एलसीएम सौ हो जाएगा, ठीक है ना। सौ एक कम सौ एक हुआ, प्लस बीस पंजे सौ पाँच एक कम, सॉरी हाँ बीस पंजे सौ पाँच एक कम पाँच हो गया, ठीक। तो वन अपान एफ बराबर निकल कर आया कितना, छः बटे यहाँ से निकल कर आया सौ, या एफ बराबर सौ बटे छः, काटेंगे दो से काटेंगे तो ये दो तीन छः, यानी एफ का जो मान निकल कर आया इधर देख ले, ये एफ का मान जो निकल कर आया दोस्तों, कितना निकल कर आया, एफ का मान निकल कर आया पचास बटे तीन सेंटीमीटर, एफ का मान निकल कर आ गया। अब इस फार्मूले की मदद से हम निकालेंगे तो वन अपान एफ, एफ का मान पचास बटे तीन बराबर one upon F one, one upon F one हमें चाहिए, plus one upon F two का मान दिया है माइनस का पच्चीस, तो इसको भेजेंगे ऊपर तो ये हो जाएगा तीन बटे पचास बराबर वन अपान एफ वन, तो ये हो जाएगा माइनस वन अपान पच्चीस। अब वन अपान एफ वन बराबर करेंगे दोस्तों तो ये तीन बटे पचास रहेगा, ये माइनस है आएगा प्लस का एक बटे कितना पच्चीस हो जाएगा। तो वन अपान एफ वन बराबर एल सी एम कितना पचास, तो पचास एक कम पचास तो तीन एक कम तीन हो गया, प्लस पच्चीस दूना पचास तो दो हो गया, ठीक। तो यहाँ से क्या करेंगे, ये निकल आया वन अपान एफ वन बराबर पाँच बटे कितना पचास, तो पाँच दहम में कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा पचास, हाँ तीन दो पाँच, ठीक ना। तो वन अपान सॉरी यहाँ से अब एफ वन बराबर कितना आ गया दस सेंटीमीटर, आया किसमें प्लस में। अगर प्लस में आया है दोस्तों तो एक तो धनात्मक प्रतिबिंब बनेगा, ठीक ना, धनात्मक है, और लेंस बात करें तो धनात्मक है तो उत्तल लेंस की भांति कार्य करेगा, ठीक ना। तो यही दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, और क्वेश्चन इसमें बताने वाले थे लेकिन बताया ना, तबीयत कुछ ठीक नहीं है, इसलिए बस आज के वीडियो में इतना ही। सो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई है तो प्यार से लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट शानदार टॉपिक के साथ।